किर यह आप सब और आज मैं को अपने गाउन में खेतों की सेयर करायोंगी और जो भी गाउन हो concep के ए सब जया है तर से दो जा ने को भी बनायाए जांगी इसको खुठला बोलते हैं 가 के स्रसु लगे हुए हैं सपिली फूल लगे वे इसमें लहसं वे दनिया आप दिकरा हो अब हम लोग इसमें से कुछ सब्जियां तोड़ेंगे और अब धर की तरफ चलेंगे तो अर्विन तोड़ रहा है सब्सक्राइब तो आपने देखा कि इतना ग्रीन ग्रीन सा है जब फ्रेश बिल्कुल सब्सक्राइब हमें तो सिटीज में फ्रेश नहीं मिल पाती है क्योंकि ये तुरंट से खेस तोड़के तुरंट बनाओ तो तुसका टेस्ट कुछ और ही रहता है तो गाउं में इस चीज के बहुत अच्छे मजे रहते हैं कि तो फ्रेश फ्रेश खाने को मिलता है हम लोगों पहले हमना क्या इदहर गोड़े है किसा बनते है और यूप बनते है और बुरा Favorin देश भूरे है प्यास लचसन के सारी टिजए और यहां भी लगे हुए है चना जो मेरे खेत में लगा हुए अभी अब देख सकते हो और साथी मैं एक बहुत ही खुबसूरा सी चीज़े दिखाती हूँ यह देखे इधर यह देखे गोभी इसका फल ऐसे लगता है कालाख है इधर आमका बगीचा है अपी कुछ चल कैसे ल पर ने बिडियो बना रही हुँ ना तो इस टैम फिलाल खेतों बोया जाता है यह गेहुन बुआ हुआ है और यह भी से आपको स्पेस दिख रहा हूँ है यहां से पतली नहर जाती है हम लोगे शिचाई के लिए गवर्मेंट ने दे रखा है तो यहां पतली सी नहर है यह इता होता है कि जोब़टी वाले जो भी ऑन्र होते हैं वो यहां के ख्येद भी लेते हैं जैसेorkin पैसे पर एक बीगे ख्येद का पचास जार देते हैं तीस जार देते हैं जैसा भी ख्येद होता है उसके इसाब से वहां Пषेद खरीद भी लेते हैं और उसकी मट्टी को वो इटा बनाने के लिए यूज भी करते हैं तो कहीं हद तक यह भी अंगाओं में एक शाधन बन चुका है कमाने का जिनको अपने खेद देने होते हो भट्टी को दे देते हैं और सामने में दिखा रहे हूं आपको तो वह है वहाँ पर एक ना से वह हमारे ही थे पहले बामबो ट्री अभीद को निकाल दिया गया है मतलब बेच दिया गया है तो आप देख सकते हो यह वह मौत ऱहीए साथ अपने खेत में पटिलाइजर डाल रही थी फिर हम लोगों को देखी थे वो चली गई तो चाद में भी सर्मा गई होंगी किछ कह नहीं सकते हैं मैं आपको इचे दिखाते हूँ गाउ में भी लोग काफी अवेर हो गया है तो आप देख सकते हूँ कि यहां पर दिखी साइट से नालिया निखा ली गई है और मुझे लगता है खेस से लेके अपनी घर तक किसी ने अपना पुल को चौराहा बना कर रखा है तो जो डान वा किसी को चाहे सहर में हो सबको अच्छा से रहना पसंद है तो लोग अपनी हिसाब से उसको मॉड़रेट करते रहते हैं और यह है आम का बगीचा और बच्पन में हम लोग जब छोड़े-चोड़े थे ना तो सारे भाई बैन यह हम लोग फेलते थे आप लोग को पता होगा लेकिन उस टाइम एक हुलवा पताल नाम का एक गेम हुआ करता था जब हम लोग डंडी फेक के और उसे पेड़ पर चढ़ जाते थे फिर सामने वाला बंदा दंडी लेने जाता था तो ये एक गेम हमने बच्पन में खेल लिए तो पता नहीं आप लोग खेले होगे तो कॉम और ये खाओगे ना तो बहुत ही मीछा लगता है मतलब बहुत टेस्टी लगता है चुकंदर तोड़ लिया है पेड़ से दिखाओ बेट चुकंदर दिखाओ वीडियो में ये कैसा है आपको यह अचा फील हो रहा है ये रोटी नहीं है ये देखो गाम बच्चों को ना ल बहुत है मतल में ये पहुत है बस links अऊपले है यूख अछर आपले उपले को शे प्षों को यह ये तो बहुत है अपक इह दिखाँ है यार तो बड़ सब कर में भाइसे हैं लुच खाए सबिन को या है यह है इस त relent ठीज है तुमारी चोड सिर्टा ये सी अजोगुों नहीं आपनेशए। आप days, बीटो आपको छाल लग रहा है था के वह है और यह क्हल की क्हल देगों खुर दो तो खोड़न खयाért॥ अजिसले, जोटा फालो नेमोना बना लेंगे अजोटा यूपी की लोगोंगे काई उस पता हूगा निमोना क्या हुआ हुदा है मटर का निमोना बनता और बहाथी टेस्टी लगता है भ्लत करें पीको एम आर सब्सक्रेश ओरी घदना निमोना बनता बूहती है उसमें तेस्ट भी बहुत अच्छा रहता है अगर आप उसको नहीं रगदो दो तो तो थो ठेस्ट भी आता है थे तक ख़ेतों से तुड़ा हुआ फ्रेश का इकला की फिलाता है इसलिए ने निचे करो तो यह बहुत अगिन हम चैने अले पर यह बैट हो जल दिया तो मैंने क्यामेरा पकड़ा है अधी में यह चाहिवा 药ह जदेकोब नीचे हमों इससे को यह यह ताव ने काई ठीक भाइन को किसलोट हो यह चाहिए बुछ साल Muiken जैना ने एक नंटाथ करना ऐसे बाट के हम लोग मस्त हरे हरे मटर खाएंगे मटर खाएंगे विलीज हम वह मजह रहा है अब हम घर की तरफ लोट रहे हैं तो घर के बास में ही यह भी है सैतूत का पेड लगा हुआ है तो यहां पे सैतूत अरविन तोड रहा था और यह जो आपको दिख रहा है न यह राउंड राउंड सा दिख रहा है लोही का तो यह चारा काटने की मसीन है पहले हम लोग मस्ती अब हम सारा सब कुछ लेके अब चलेंगे घर और यह जिस पर पीकू आपको मैं दिखा दिखा दिए जिस पीकू बैठी हुई है न यह बहुत पहले जो मेरे पापा ने यह पत्थर यहां पर लगाया हुआ था दमियर पर पपा का पत्थर है तो पपर लेके आय थे तो उन पर यह राइड वाली जो सेम के सबजी होती है बहुत टेस्टी होती है और यह हरा प्याज लेसर अर धनिया और कुछ हरी मिर्च तो खेतों में यह सा हमने फ्रेश लेके आए हैं तो हमें बड़ा मज़ा आता है कि हम अपने हाथों से तोड़े हैं यह सबजी तो बहुत और मेरे कुबेर में अच्छा लगता है यहां पर सबकोई पीकु के मज़े ले रहा है क्योंकि पीकु से बात करना सबको अच्छा लगता है यह ऐसी ऐसी बाते बोलती है ने कि जिसे बहुत मज़ा आता है तो सबको यह मज़े ले लेगा और अभी पिलाल हम सबकोई मुगल सराई तो चली चलते हैं अब मुगल सराई के लिए तो आप बताना कि गाओं के जो ब्लोग्स मैं डाले आप लोग को कैसे लगे अच्छे लगे कि नहीं लगे जुग नहीं ज़रू बताना और जो भी वीडियो को देख रहा हैं तो प्लीज वीडियो पर कॉमेंट करे और जो नए वीवर्स देख रहा हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा बाई बाई टिक क्यार मिलते हैं नेक्स व्लोग में